मित्रो अभी अभी सिवराज जी ने कोई बड़ा यग्य कराया लगता है हरोज मद्यप्रदेश सुर्खियों में है कुछ दिन पहले प्रदान मंत्री जी स्वयम आये थे और श्री महाकाले स्वर के वहां महाकाल कौरीडोर का रलोकार पण करकर गए बगवान महाकाल सदियों से समग्र देश के लिए आस्था का केंद्र रहे यह उचेनी नगरी गुप्ट सामराज्य के समय से भारत की कला का संस्कूर्दी का केंद्र रही यही से भीर विक्रम की बातों को आज भी बच्चा बच्चा जानता है वो उज्जेन में अद्भूत नजारा में अती सोयक्ति नहीं करता मेरे जीवन में मैंने ऐसा भव्य नजारा नहीं देखा जब महाकाल लोकार पण हुआ तो धान मंत्री जी ने देश की 130 करोड की जनता की और से बड़ी स्रद्दा के साथ महाकाल का पूजन अर्चन भी किया और आज जब भी मैं वोक्षन को याद करता हूँ तब याद आता है कॉंग्रेशियों ने इतने साल राज किया ना केदारनात का उद्धार किया ना बद्री धाम का ना उज्जेन का ना कासी विसोनात का उन्होंने भारत की सांस्कूर्तिक विरासत को खस्ता हाल में डाला प्रदान मंत्री जी ने तुरुष्ट्री करन की इरादनिती का त्याग करकर धडलने से हमारे सभी मान बिंदूओं का सनमान किया और उनको सद्यों सद्यों तक स्रद्धा से लोग देखने आये इस प्रकार के बातावर्ण की निर्मिति की मित्रो आज मैं यहाँ पर ग्वालियर में आया हूँ मैं ग्वालियर में आया हूँ तब सबसे पहले महाजी सिंध्या की विर्टा को प्रणाम करकर नमस्कार करना चाहता हूँ सिवाजी महाराज ने जो स्वदेश का स्वराज का मंत्र जगाया था पूरे उत्तर भारत में अनेक यात्नाए और कश्ट बेट कर जहल कर महाजी सिंध्या ने उसको आगे बढ़ाने का काम किया था मैं भारतिय जन्ता पार्टी का कारेकरता बड़े बच्पन से यही भूमी की दो विभूदी स्रिमंत विज्या राजे सिंध्या जी राजमाता जी और हमारे कुसा भाव जी भारतिय जन्ता पार्टी का छोटे से छोटा कारेकरता भी स्रिमंत विज्या राजे जी को और कु नहीं सकता। अंगिनत उकार ये दोनों महान विभूतियों का भारतिय जनता पार्टी और भारतिय जनता पार्टी की पिडियों की कार्यकरता उपर पड़े। अटल जी ने भी इसी भूमी को अपनी कर्म भूमी बनाया और अटल जी ने समग्रदेश के अंदर पहली बार भारतिय जनता पार्टी के प्रधान मंत्री बनकर आज एक संदेश दिया था कि भाजपा की सरकार कैसी हो सकती है। हलांकि संयुक्त सरकार्ती फिर भी एक बड़ा संदेश उन्होंने देने का काम किया था। मित्रो आज मैं यहां आया हूँ एक आधूनिक से आधूनिक राजमता विज्या राजे सिंध्या एरपोर्ट का भूमी पुजन आज हम सब ने मिल कर किया है। मैं सिंध्या जी को बढ़ाई देना चाहता हूँ क्यूंकि जिस सिद्दत से साथ बारी किसे इन्होंने एरपोर्ट का प्लानिंग किया है। मुझे लगता है देश के सबसे अच्चे हवाई अड़ों में यह हमारा गवालियर का एरपोर्ट होगा। इसके साथ साथ यहाँ पर कई लोगों को ग्रामीन और सहरी प्रदान मंत्री आवास का लोकारपन किया गया उनको घर की चाबी दिए। मित्रो हम सब समझते हैं एक गरीब घर की व्यक्ति के लिए अपना घर एक स्वपन होता है। और प्रदान मंत्री जीने चाहे सहर हो चाहे गाउं हो हर गरीब को गर मिले यह लक्स भारतिय जनता पार्टी की सरकारों के सामने दिखा है। बीच में यहां थोड़ा समय कमल नाच जी की सरकार आई आई थी ना भई जरा जोड़ से बोलो आई थी ना अनुबव कर लिया ना हो गया ना सारी योदना ये बन कर दिदी। प्रधान मंत्री आवास योदना के लिए ना सेहरी के लिए ना ग्रामिन के लिए चार आना भी नई दिया। सारी योजना बंद कर कर रख दी। फिर से सिवराज जी मुक्य मंत्री बने और आज योजना अपनी पट्री पर चड़ गई। मैंने आते ही सिवराज जी को कहा, सिवराज जी उन्होंने जो किया वो किया, ये सारी योदना ये थोड़ी पीछे पड़ गई है, क्या करोगे। उन्होंने कहा, मोदी जी ने कहा है, तुरत गती से करना है, तेज गती से करना है, और जो नुकसान हुआ है, वो भरपाई करकर 24 के पहले लक्स पुरा कर देना है। इसी तरह यहां से चंबल की नदी जा रही है भाई, एकवालीर चंबल संभाग से ही, लाखो करोडो गैलन पानी यहां से जमना जी में जमना से गंगा जी में ने गंगा जी से बंगाल तक जाता है। मगर यहां हर घर में पानी नहीं पहुता है। प्रदान मंत्री जीने एक योतना बनाई हर घर नल से जल, गरीब से गरीब व्यक्ति के घर में नल से जल पहुचाने का कारेक्रम किया, उसको भी कमलनाजीने बंद कर दिया था। थोड़ा लेट हो गया, मगर सीवराजीन ने उसको चालू किया, और लगबग लगबग बयाली सो करोड के काम, अकेले क्वाली और चंबल संबाग में आज सुरूँ। मित्रो जो एरपोर्ट बना है, पचीस जार वर्ग मीटर का बिल्टप एरिया, एक लाग साथ हजार पेसेंजर से, क्यारा लाग पेसेंजर का क्षमता का विस्तार, टू पॉइंट फाइव गिगावट सोलर पावर के साथ, ग्रीन एनर्जी से संचालिक एरपोर्ट, और एक साथ चौदा सो से ज्यादा यात्री को चड़ाने की और उतारने की भ्यवस्ता यहाँ पर बनी, इसके साथ साथ यहाँ कार्गो टर्मिनल भी बना है, जो वालियर चंबर संभाग के सभी MSME का लगू उद्योजोगा का माल उनका उत्पाद पूरे विश्व के अंदर भेजने के काम आएगा, जिससे इक सेत्र में रोजगारी भी बढ़ेगी और इक सेत्र के अंदर बहुत तेजी से विकास होगा, मित्रो मोधी जी के नेत्रुतों में इंफ्राश्ट्रक्चर का बहुत बड़ा विकास होगा, सोनिया मनमोन के समय में 12 किलोमीटर नेशनल हाईवे बनते थे, अब 37 किलोमीटर बनते, पहले एक साल में 375 किलोमीटर रेल डाली जाती थी, आज 375 से बढ़कर 1458 किलोमीटर, और कुरुसी नरेंद्र सिंग जी बैठे हैं, कुरुसी का बजेट जो पहले 27 अजार करोड था, ताली बजाना जोर से 27 अजार करोड से बढ़ा कर, एक लाग 24 जार करोड रुप्या कुरुसी का बजेट था, भारतिय जन्ता पाटी की सरकार, मोदी जी के नेत्रतों में चउम की विकास की और आगे बढ़ रही, माताओ भाई और बहनों सिर्फ विकास नहीं, देश की कई ऐसी समस्याएं, जो वर्सों से जिसका समादान नहीं होता था, आप मुझे बताईए, आप सभी चाहते थे या नहीं चाहते थे, कि अयोध्या में भव्य राम मंदीर का निर्मान हो, जरा जोड से बुल्ये चाहते थे या नहीं चाहते थे, एक कॉंग्रेस की सरकारों ने कभी नहीं किया, हमें टाने लगाते थे, मंदीर वहीं बता बनाएंगे, तीथी नहीं बनाएंगे, बताएंगे, मोधी जी ने आपने प्रदान मंत्री बनाया, दूसरे टम्मे और तुरंत ही, एक भी बुंद रक्त बहाय बगर भव्य राम मंदिर का सिला न्यास करने का काम किया है, और अपने जीवन काल में ही, हम एक भव्य आकास को छुने वाला राम मंदिर, अयोध्या की वो ही भुमी पर देख पाएंगे, ये संभव मोधी जी के कारण हुआ है, सिवराज जी ने कहा, सिवराज जी ने कहा कि धारा तिन सो सत्तर हट नहीं सकती थी, मोधी जी का ही द्रण संकल्प और मनोबल है कि 5 अगस्त 2019 को धारा तिन सो सत्तर से हमारे संभिदान से उखाड़ कर फैक, आर वो कस्मीर भारत माता का मुगुट बनी बनकर हमारे साम राजपत कर्तव्य पत में परिवर्थी धुआ, कई सारे एसे काम जो कभी नहीं हो सकते थे, मोदी जी ने किये हैं, मित्रो सिविल एविएशन छेत्र में भी उडान को लाए और आज टू टायर और थ्री टायर के हवाई संपर्क के कारण, वहां से एक करोड यात्री हवाई यात्रा कर रहे है, यह नरेंद्र भाई ने बढ़ा है, चंबल ग्वालियर वालों आप सभी का तिन तिन टिका लग गया है या नहीं लग गया है वे जरा बताओ लग गया है नहीं लग गया है एक पैसा भी देना पड़ा है इतने बड़े देश में दो सो चौबीस करोड टीके लगाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने टेकनिक के आती और टीका लगाते ही 10 सेकंड में मोदी जी की मुस्कुराती फोटो वाली रिसिट भी आ जाती थी आ जाती थी न भाई एतना ही नहीं लगबग लगबग ढाई साल तक देश के हर गरीब को DES के हर कर देर गरीब को घर हर गरीब के घर में स्वाचा लए पांच लाग तक का स्वास्थ का काड़ और हर गरीब को मुक्त राषन नरेंद्र भाई ने 80 करोड गरीबों को पहली बार अनुभव कराया है कि आजादी के बाद इनके लिए भी कोई सोचने वाला है मित्रों मुझे लंबी बात नहीं करने मैं इतनी ही बात करने आया हूं मध्यपदेश ने एक बार कॉंग्रेस का अनुभव कर लिया है कर लिया या नहीं कर लिया भई अरे जोड से बोलो किया या नहीं किया कैसा रहा कैसा रहा अब फीर से चुनाव आने वाले हैं आने वाले प्रोसा रखकर कमल के निसान पर बटन दबाकर भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार मित्रो आज वालियर सहर के लिए बहुत मोडी बड़ी सौगात नरेंद्र मोदी जी ने भेजी है चोतिरा दित्ते इसी विभाग के मंत्री हैं वालियर के ही है स्वाभाविक रूप से नैनीहाल में अगर मा परोस ने बेठे तो बेठे को खाने में कोई तकलिप पड़ेगी क्या पड़ सकती है बहुत अच्छा एरपोर्ट बनाने का उपक्रम जोतिरा दित्ते जी ने यहाँ पर जमिन पर उतारा है मैं जोतिरा दित्ते जी को और मोदी जी को पूरे संभाग की जनता की और से बहुत बहुत धन्यवाद और साधुवाद देना चाहता हूं और आप सभी को यह कहना चाहता हूं मध्यप्रदेश का विकास नरेंद्र मोदी जी और सिवराज सिंग जी सरकार का लक्स है भारतिय जनता पार्टी हमेशा विकास के रास्ते पर आगे बढ़ेगी देश को सुरक्सित करेगी और भारत माता के घौरव घान को पूरे विश्व के अंदर सनमान के साथ पहुचा काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार करेगी फिर से एक बार सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करकर मेरी बात को समाप्त करता हूं मेरे साथ बोलिये भारत मता की भारत मता की भारत मता की भारत मता की